अगर आपके वाइफाई का इंटरनेट नहीं चल रहा है तो इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आपे वीडियो को में स्टार्ट कर लेते हैं देखें दोस्तों कई वार ऐसा होता है कि हमारे मुबाइल फोन का वाइफाई जो होता है वो कनेक्टेट रहता है लेकिन वाइफाई का इंटरनेट काम नहीं करता है तो इसके सॉलुशन के लिए आपको यह करना है सबसे पहले अपने फोन को रहना रिस्टार्ट करने के अगर कोई प्रॉब्लम आजाती है तो प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाती है अब यहाँ पर आपको इसके अगला प्रोसेस करना यह है कि आपको जोना अपने मुबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को एक बार रिसेट कर देना है दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे वाईफाइब की यहाँ पर आपको सबसेऊपर सबसेच बारे में रिसेट आपको लखना है अपको नीचे रिसेट का ऑप्शन पर टक में आपको नीचे लिखा हुआ आ जाइगा यह तरहका इस तरह किसे आप मुएलफोन की नेटवर्क सेटिंग को रिसेट कर देंगे तो इससे आपकी जो वाई-फाई की इंटरनेट की प्रॉडम है वो आपकी solve हो जाएगी ठीक है अब दोस्तों यहापर आपको अगला process यह करना है कि आपको जो आपने मुवैल फोन का software एक बर चेक करना है कि वो updated है या नहीं है दोस्तों कही बार ऐसा होता है हमारे फोन के software का update आता है हम उसे update नहीं करते हैं या फिर update आता है तो हमें पता नहीं लगता है तो मुवैल फोन का software होता हुँआ हमारे अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मुवैल फोन के Android सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती है तो आपके फोन का software है या नहीं आपको चेक कैसे करना है इसके लिए आपको सबसे वाले मुवैल फोन का internet आपको चालू रखना है इसके बाद आपको मुवैल फोन का setting पेज उपन करना है सबसे नीचे आपको software अपडेट पर tap करना है इसके अगले पेज में download install पर tap करना है अब यहाँ पर आपको जो है इस वाले पेज में कोई भी setting page open करना है setting page में सबसे ओपर connection पर tap करना है अब यहाँ पर आपको नीचे की साइट यह mobile network पर tap करना है अब यहाँ पर आपको अगले पेज में access point name का option tap करना है अब यहाँ पर आपको जो है सबसे ऊपर यह right side के top पर यह 3. option दिखाई देता 3. पर आपको tap करना है एक छोटा स आप जो है mobile phone की API setting को reset कर देंगे तो इससे आपके wifi की internet की problem solve हो जाएगी ठीक है अब यहाँ पर दोस्तों आपको अगला काम यह करना है देखिए आपको अपने mobile phone को reset करना है देखिए दोस्तों आपको अपने phone को reset आपको तभी करना है जब मेरे बताय हुए पिछले process काम न सब्सक्राइब करना है तो आपको नीचे रिसेट का options होगा reset पर करना है इससे आपका phone directly reset की setting में आपको लेकर आजाएगा reset पर करना है अब यहाँ पर आपको अगले page में reset setting पर tap करना है यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे लिखा हुआ आजाएगा यह देखिए network setting reset इस तर process आपको step by step follow करना है तो इससे आपके mobile phone की जो wifi के internet की problem है यह आपकी solve हो जाएगी